न पनीर, न खोया, न गट्टा, फिर भी बनेगी हमारी सब्ज़ी इतनी टेस्टी कि आपके मेहमान आपकी तारीफ़ करे बिना रह नहीं पाएंगे। और ये सब्ज़ी एक ऐसी सब्ज़ी है कि आप इसे पिकनिक पर भी ले जा सकते हैं, आप सफ़र में जा रहे हैं तो भी ले जा सकते हैं और आपके घर पे गेस्ट आते हैं तो वो तो आपकी तारीफ़ करेंगे ही। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। सबसे पहले मैंने पाँच से छः आलू उबाल लिए थे और उबालने के बाद उनको मैंने फ्रिज में रख दिया था दस से पंद्रह मिनट के लिए। जब वो अच्छे से सेट हो गए थे तो उनको पील ऑफ करके उनको कट कर लिया था और फिर अच्छी क्वांटिटी में तेल डाला है मैंने एक पैन के अंदर और उसमें डाले मैंने ढाई चम्मच जीरा। जीरा ज़्यादा डालना है तभी इसका फ्लेवर अच्छे से निकल के आएगा। उसके बाद मैंने ये आलू डाले हैं और उन पर हल्की सी कोटिंग आने तक इनको हल्के हाथ से हिलाया है। धीरे धीरे हम देखेंगे हमारे आलू के ऊपर कोटिंग आने लग गई है और इस स्टेज पे हम डालेंगे हल्दी। और गाइज़ अगर आप इस चैनल पे नए हैं और इस चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, सो that आपको इस तरह की इंटरेस्टिंग सब्ज़ी मिलती रहे। तो गाइज़ मैंने यहाँ पर एक चम्मच नमक डाला है और डाली है मैंने दो हरी मिर्ची काट के। दो हरी मिर्ची मैंने इसलिए डाली है क्योंकि इसमें यहाँ मैं लाल मिर्च का प्रयोग नहीं करूँगी, सिर्फ हरी मिर्ची डलेगी हमारी, उसी से हमारी सब्ज़ी का फ्लेवर इनहेंस होगा। और अगर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, बट जो ये तरीका है इसी प्रोसेस में इसका फ्लेवर निकल के आएगा। हरी मिर्ची अच्छे से मिक्स हो चुकी है और मिक्स होने के बाद अब मैं डालूँगी इसमें हींग। हींग आपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैं यहाँ पे चौथाई चम्मच डाल रही हूँ। और गाइस आलू की सब्ज़ी तो आपने कई बार बनाई होगी, लेकिन अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपको डैम श्योर बहुत अच्छी लगने वाली है सब्ज़ी और आपके घर वालों को भी। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह की सब्ज़ी। आप डालेंगे हम इसमें चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स बच्चों को काफ़ी पसंद होते हैं, तो अगर आप सब्ज़ी में चिली फ्लेक्स डालती हैं तो ये सब्ज़ी वैसे दिखने में तो अच्छी लगेगी, खाने में भी बहुत अच्छी लगेगी। चिली फ्लेक्स डाल के आप इसको हल्के हाथ से हिलाइए, क्योंकि गाइस ना तो हम यहाँ पे आलू उबाल के किसी को खिला रहे हैं, बस हम यहाँ पे चाहते हैं कि जो हमारी सब्ज़ी में फ्लेवर है एक एक चीज़ का वो निकल के आए, तो उसके लिए थोड़ी मेहनत तो लगेगी। तो हल्के हाथ से आपको इसको मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद सब्ज़ी दिखने में बहुत सुंदर लगेगी। और इसमें अभी बहुत सारे मसाले डालेंगे, देखिए आप आगे लास्ट तक। तो इसी स्टेज पे जब हमारी सब्ज़ी अच्छे से मिक्स हो गई तो हमने डाला है अमचूर, और ये मैं आधी चम्मच अमचूर डाल रही हूँ। अमचूर से इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा निकल के आता है और अगर आप इसमें दो से तीन चीज़ें और डालेंगे तो कहना ही क्या। और ये इंग्रेडिएंट है हमारी कस्तूरी मेथी।
और कस्तूरी मेथी डालने के बाद मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी पुदीने का पाउडर। अगर आपके पास पुदीने का पाउडर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, बट पुदीने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। जब मैंने इस तरह से सब्ज़ी बनाई तो मेरे हस्बैंड ने पूछा कि आज क्या डाला है ऐसा जो इतना अच्छा टेस्ट आ रहा है सब्ज़ी का। तो मैंने बाद में बताया कि मैंने इसमें पुदीना डाला है और पुदीना से इसका टेस्ट बहुत अच्छा निकल के आया। फिर हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हल्के हाथ से चलाते हुए। और साथ में मैंने इसमें डाला है काला नमक। आप चाहें तो काली मिर्ची भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ काला नमक डाला है। काला नमक डालने से एक बहुत अच्छी खुशबू आती है सब्ज़ी के अंदर। जो आप बनाएंगे तो आप इसको फ़ील कर पाएंगे, जो मैं भी फ़ील कर पा रही हूँ कि बहुत अच्छा इसका अरोमा आ रहा है काला नमक का और पुदीना का, और जो इस तरह की सब्ज़ी बनी है उसका फ्लेवर बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे एक होता है ना टेम्पटिंग वाला। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। Thank.